पे अगर सरकार की सच्चाई बताने पे जिस तरीके से चैनल को बंद कर दिया जा रहा है और अगर बंद नहीं कर रहे तो डिमोनेटाइज कर दिया जा रहा है।
ये देश किसी के बाप की जागीर नहीं है। बोलने का अधिकार इस देश में कोई नहीं छीन सकता किसी का भी। जो छीनने की कोशिश करता है उसके जूते लगते हैं और कोर्टें भी उसकी रखवाली करती हैं। तुम गली गली घूम रहे हो कि ईवीएम सही है और जो लोग ईवीएम के बदमाशी या ईवीएम में जो शरारत या जो छेड़खानी हो सकती है और जिसका मिसयूज पहले भी हुआ है, उसके लिए जब बोलते तो डरते क्यों हो? और ईवीएम का बार बार जाके तुम प्रेशर क्यों डाल रहे हो यूट्यूब पे कि जानबूझ के लोगों को गुमराह करना चाहते हो? एक तरह से चैनल बंद करने का मतलब है 140 देश के 140 करोड़ जो देश के मालिक हैं, देश के लोग हैं, उनका गला घोटना, उनकी हत्या करना और जानबूझ के उन चैनलों को हरास करना चाहते हैं, बंद करना चाहते हैं, डराना चाहते हैं, जो सरकार की नीतियों के खिलाफ या जिन चैनलों पे सरकार की आलोचना करने वाले लोग बोलते हैं खुल के और देश के लोग उनको देखना चाहते हैं, सुनना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, ये शरारत है इलेक्शन, आने वाले इलेक्शन की वजह से।
नमस्कार, मैं नूरजहां और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ. जिस तरीके से जो खबरें चलाई जा रही हैं सोशल मीडिया पे, अगर सरकार की सच्चाई बताने पे जिस तरीके से चैनल को बंद कर दिया जा रहा है और अगर बंद नहीं कर रहे तो डिमोनेटाइज कर दिया जा रहा है। डिमोनेटाइज अगर मतलब समझे तो यानी कि आपकी अर्निंग रोक दी जाएगी, आपके पैसे नहीं आएंगे। और यहाँ तक कि 21 दिन के लिए ये तक बोल दिया जाता है कि आप 21 दिन तक कुछ कर ही नहीं सकते, कुछ कंप्लेंट नहीं कर सकते हैं। तो इसी चीज़ पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं एडवोकेट बलराज मलिक सिंह जी। सर, क्या कहेंगे जिस तरीके से 21 दिन तक हम कुछ कर ही नहीं सकते, उस पर कंप्लेंट तक नहीं कर सकते, क्यों हमारा चैनल बंद कर दिया गया है?
नहीं, ये तो काला कानून है, किसने बनाया है? ये तो यूट्यूब की इसमें साजिश है और यूट्यूब साजिश नहीं कर सकता, वो तो व्यापारी लोग हैं। इसमें साजिश अगर होगी तो हमारे देश के ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री की होगी, हमारे यहाँ इंडियन गवर्नमेंट की बदमाशी होगी ये, जो जानबूझ के। और ये बदमाशी भी क्यों होगी भाई? इक्कीस दिन का क्यों? अगर किसी के साथ अन्याय है वो तो तुरंत कोर्ट जा सकता है, क्यों नहीं जाए? इक्कीस दिन का क्यों रखा तुमने? और डिमोनेटाइज करने के लिए तुम ही हार्मफुल कंटेंट बनाओगे, उसको नोटिस दो और बताओ कैसे हार्मफुल है या हार्मफुल की क्या डेफिनेशन है तुम्हारी। इस तरह से आप नहीं कर सकते। राइट टू एक्सप्रेशन में इस तरह की बातें नहीं चलती। और हार्मफुल कंटेंट अगर किसी ने बनाया है, इंडियन गवर्नमेंट ने या हमारे मंत्रालय ने या किसी ने उनको कहा है कि इस इस तरह की उस पर, और ये कहा कुछ नहीं, उस तरह के कंटेंट कई जगह होंगे, ये पिक एंड चूज कर रहे हैं और जानबूझ के उन चैनलों को हरास करना चाहते हैं, बंद करना चाहते हैं, डराना चाहते हैं, जो सरकार की नीतियों के खिलाफ या जिन चैनलों पे सरकार की आलोचना करने वाले लोग बोलते हैं खुल के और देश के लोग उनको देखना चाहते हैं, सुनना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, ये शरारत है इलेक्शन, आने वाले इलेक्शन की वजह से। तो ऐसा अगर कुछ हो रहा है तो आप लोग अपने सारी उन जो भी नोटिस आपके पास आया है उसको लेके हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट अप्रोच करो, क्योंकि आप लोगों का जो अधिकार है ये देश की जनता का अधिकार है। आपका चैनल बंद करना है, डिमोनेटाइज करना, ये आपके फंडामेंटल राइट टू लाइफ भी, आपका प्रोफेशनल लाइफ के खिलाफ भी है। और आपका चैनल जो बोलता है वो देश की जनता के बिहाफ पे बोलता है। देश के जनता के जो फंडामेंटल राइट टू एक्सप्रेशन है वही आप यूज़ करते हैं, सदुपयोग करते हैं। एक तरह से चैनल बंद करने का मतलब है 140 देश के 140 करोड़ जो देश के मालिक हैं, देश के लोग हैं, उनका गला घोटना, उनकी हत्या करना, उनके राइट टू एक्सप्रेशन के साथ अपराध करना, ये वो है। और इसमें मंत्रालय, यूट्यूब और सरकार अपराधी है। इनके अपराध को एक्सपोज करने की ज़रूरत है। आप लोग कोर्ट में अप्रोच करिए।
लेकिन जिस तरीके से जब भी हम सोशल मीडिया पे कोई भी वीडियो या अपलोड करते हैं तो उसमें गाइडलाइंस आ जाती है कि आप ईवीएम पे बात नहीं कर सकते हैं, MODI की सच्चाई नहीं बता सकते हैं।
नहीं नहीं, ये गाइडलाइन जिसने बनाई है बदमाशी है। और मैं तो कह रहा हूँ ऐसे गाइडलाइन बनाने वालों के खिलाफ मुकदमा चलना चाहिए इस देश में। किसने गाइडलाइन बनाई, क्यों नहीं बोले भाई ईवीएम पे? ईवीएम पे बोलना, ईवीएम देश के लोगों के अधिकार, जो वोटिंग राइट का सबसे बड़ा अधिकार है इस देश का, अपने जनप्रतिनिधियों को चुनने का और अपनी वोट किसको दी है वो सही उसका पता चले। सुप्रीम कोर्ट में भी जिसके इसको पेंडिंग है, फिर तो सरकार ये भी कह देगी सुप्रीम कोर्ट में भी तुम मुकदमा नहीं कर सकते। है क्या हिम्मत सरकार की कहने की? तो कैसे कह सकते हो कि ईवीएम पे कोई कंटेंट नहीं बनाएँगे, ईवीएम पे कोई लिखेंगे नहीं? तुम गली गली घूम रहे हो कि ईवीएम सही है, और जो लोग ईवीएम के बदमाशी या ईवीएम में जो शरारत या जो छेड़खानी हो सकती है और जिसका मिसयूज पहले भी हुआ है, उसके लिए जब बोलते तो डरते क्यों हो? और ईवीएम का बार बार जाके तुम प्रेशर क्यों डाल रहे हो यूट्यूब पे कि जानबूझ के लोगों को गुमराह करना चाहते हो? अगर तुम्हें, तुम अपना कंटेंट डालते हो, उस पर नोटिफिकेशन आ जाता है ईवीएम के बारे में, तो तुम फिर फिर भी बोलने से क्यों डरते हो? लोगों की सुनने से क्यों डरते हो? जो इसकी आलोचना करें उनसे क्यों डरते हो? उन आलोचनाओं का जवाब देना, प्रश्नों का जवाब दे नहीं पाया इस देश का चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी उस दिन भी बकबक करके बकवास कर रहा था। वो देश के प्रति जवाबदेही है, उसकी जवाबदेही किसी प्राइम मिनिस्टर के प्रति नहीं है या किसी उन लोगों के प्रति नहीं है जिनकी कमेटी ने उसको नौकरी लगा दिया, अपॉइंटमेंट कर दिया। उस चीफ इलेक्शन कमिश्नर हो, चाहे इलेक्शन कमीशन हो या दूसरे इलेक्शन कमिश्नर हो, इनकी जवाबदेही 140 करोड़ और सारे मतदाताओं के प्रति है, देश के मालिकों के प्रति है, किसी सरकार के पीएम सीएम या किसी मंत्री संतरी के प्रति नहीं है। ये समझ लेना चाहिए इनको, वरना चुपचाप अपनी नौकरी छोड़ के घर बैठे, अपने बच्चों की कमाई या हमारे देश के एक एक पैसे की तनख्वाह लेकर अपने घर जाते हो, अपने बच्चों का पे, पेट पालते हो, तो लानत है ऐसे लोगों पे जो कि देश की परवाह किए बगैर, देश के संविधान की परवाह किए बगैर और कहीं और से कि किसी ने हमारी नौकरी का जुगाड़ कर दिया, मेरे को चीफ इलेक्शन कमीशन बना दिया है, मेरे को इलेक्शन कमीशन बना दिया। ये चमचागिरी इस देश में नहीं चलेगी। जिसको ये चला, चलानी है चुपचाप इस्तीफा दे, घर जाए अपने आप।
ये देश किसी के बाप की जागीर नहीं है।
जिस तरीके से नेशनल मीडिया को गोदी मीडिया कहा जाता है कि मीडिया बिक चुकी है और जो लोग नेशनल मीडिया में नहीं काम करना चाहते क्योंकि सच्चाई नहीं दिखा पा रहे तो वो सोशल मीडिया में स्विच कर जाते हैं। लेकिन उसके बाद उन्हीं को अपनी स्वतंत्रता, स्वतंत्र पत्रकारिता करने का अधिकार ही नहीं है। मतलब राइट टू स्पीच अगर बात करें, मतलब बोलने का ही अधिकार छीन लिया जाता है।
ये गलत है ना, बोलने का अधिकार इस देश में कोई नहीं छीन सकता किसी का भी। जो छीनने की कोशिश करता है उसके जूते लगते हैं और कोर्टें भी उसकी रखवाली करती हैं और सुप्रीम कोर्ट इस बात के लिए और हाई कोर्ट इनको भी सामने आना चाहिए। और मुझे नहीं लगता हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट इसके मामले में चुप बैठेंगी, क्योंकि हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट का मेन काम ही ये है, संविधान के अनुसार काम हो देश में, उसको लागू किया जाए और देश के लोगों के फंडामेंटल राइट की सुरक्षा की जाए।
तो इसमें यूट्यूबर्स कहाँ जाएं फिर? आपको क्या लग रहा है यूट्यूबर्स को क्या करना चाहिए?
यूट्यूबर्स को हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के सामने आना चाहिए। जब इस देश का किसी अखबार का एडिटर पकड़ा जाता तो आधी रात को उसकी जमानत हो जाती है यहाँ पे। क्या करने आया था वो यहाँ पे? वो तो सरकार का ये नज़दीक था ना, और सरकार की चमचागिरी में लगा रहता है वो चैनल। और उसका भी जो जब उसमें बॉम्बे दूसरी सरकार थी वहाँ पे शिवसेना की, उन्होंने एक मुकदमा बनाया वहाँ एमसीडी वगैरह ने कुछ, जब मुकदमा चला तो भागा भागा यहाँ सुप्रीम कोर्ट में आया डायरेक्ट और उसकी सुनवाई, उसकी जमानत मिली। तो आप लोगों का तो चैनल ही बंद कर दिया, रोजी रोटी आपकी बंद कर दी, तो आपका भी आने का हक है। अगर वो आ सकता है तो सुप्रीम कोर्ट आप भी आ सकते हो। वो जितना उसके हितों की रक्षा या उसके फंडामेंटल राइट की चिंता है सुप्रीम कोर्ट को, हर एक की राइट की चिंता सुप्रीम कोर्ट को करनी होती है, करनी पड़ेगी। आप भी अपना सुप्रीम कोर्ट के सामने आइए।
जी, जिस तरीके से इलेक्शन से पहले ये सब चीज़ें देखने को मिल रही हैं, तो क्या सरकार जो है, भाजपा सरकार डरी हुई दिखाई दे रही है?
डरी हुई है, बुरी तरह हारेंगे। ईमानदारी से इलेक्शन होगा तो ये जीतेंगे नहीं। अब क्या है, इन्होंने बदमाशी इतनी कर ली, किसको इन्होंने बेइज्जत नहीं किया, डरा डरा के किसको पार्टी में शामिल नहीं किया, कितनों को लोगों को डरा डरा के चंदा नहीं लिया। ये चंदा तो अभी तो पोल खुली है, अभी तो कुछ इन्फॉर्मेशन अभी बाकी है। और वो चंदा भी लेके ये कहें बस देश के लोगों को नहीं बताना। अरे बदमाशो, देश की जनता ने तुम्हें बनाया और उसी जनता को, उन्हीं मालिकों को, को बताना नहीं। कितने बड़े बदमाश लोग हैं ये। पूरी PARLIAMENT इस बदमाशी में शामिल हुई। सारे उन पार्लियामेंटेरियन को पे धता है, उन्होंने देश के, के लिए शर्मनाक काम किया है, उन्होंने अपनी ड्यूटी पूरी नहीं की, उन्होंने गंदा कानून पास किया है। उनको चुल्लू भर पानी में डूब मरना चाहिए उन सारे पार्लियामेंटेरियन को जिन्होंने ये कानून बनाने में हाथ खड़े किए थे मदारी के बंदरों की तरह से। तो ये नॉनसेंस है ऐसा कानून बनाना। हम आपको एमएलए एमपी बना रहे हैं, हम आपको सीएम और पीएम बना रहे हैं, और तुम बदमाशी करके ऐसा कानून बना रहे हो, उन्हीं से पैसे ले रहे हो जो हमारे को इंजेक्शन लगा रहे हैं गलत, बाद में एफिडेविट दे रहे हो सुप्रीम कोर्ट में, हमने तो वैक्सीन ज़बरदस्ती लगाई नहीं, ये एफिडेविट दिया सरकार ने। कितनी बदमाशी है। लोग तो जहाज में नहीं जा सकते थे, लोग घूम नहीं सकते थे, ऑफिस में नहीं जा सकते बिना वैक्सीन लगवाई, कितने लोगों को साइड इफेक्ट हो रहा। और उसी वहाँ जिसने वो वैक्सीन बनवाई जो सबसे पहले लगाई, अब तो प्राइम मिनिस्टर ने शायद वो वैक्सीन भी नहीं लगवाई, उसने, उन्होंने वो वैक्सीन लगवाई जो देश में पुराने तरीके से बनती थी, और वो भी लगवाई कि नहीं लगवाई, खाली पानी का इंजेक्शन लगवा लिया। जांच करनी पड़ेगी, अगर मेडिकल जांच हो कि वैक्सीन लगी कि नहीं लगी, इसमें भी गड़बड़ मिलेगी प्राइम मिनिस्टर की उसमें। और देश की जनता को खिलौना बना दिया तुमने, खरगोश बना दिया कि उन पे जांच वो कर ले सारी की सारी, और उन्हीं की फैक्ट्री में जाके वो फोटो खिंचवा रहे हैं और उन्हीं की फैक्ट्री वहाँ से पैसा ले रहे हैं करोड़ों रुपये। इसका मतलब क्या है भाई, आपने कमीशन वापिस लिया है क्या? क्या कैसे कर सकते हो आप? प्राइम मिनिस्टर कैसे इन्वॉल्व हो सकता है इन कामों में? और कह रहे बताना नहीं, और अभी भी कह रहे पछताना पड़ेगा लोगों को। ये बकवास है। ये तो बहुत बहुत लो लेवल का काम इस देश के प्राइम मिनिस्टर ने किया है। इस लेवल के आदमी, चाहे वो सीएम हो, पीएम हो, चाहे अपोजिशन वाले हो, चाहे पोजीशन वाले, ऐसे नेताओं को इस देश के पदों पे बैठने का कोई अधिकार नहीं है। इनको शर्म आनी चाहिए, चुल्लू भर पानी में डूब मरना चाहिए इन लोगों को।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो यहाँ सीधे तौर पर ये कहा जा रहा है कि जिस तरीके से स्वतंत्र पत्रकारिता करने वाले लोगों के जो पेट पे लात मारी जा रही है, वो सीधे तौर पर देखा जा सकता है किस तरीके से डीमोनेटाइज कर दिया जाता है चैनल को या फिर चैनल बंद कर दिया जाता है जो स्वतंत्र पत्रकारिता करते हैं या फिर भाजपा के खिलाफ एकदम सीधे तौर पर निशाना मारते हुए बोलते हैं। तो इस पूरी वीडियो पे आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।